तो जो तुंगनाथ जी का मंदिर आया था ना मुझे ही नहीं पता था कि पंच केदार में से जैसे पंच केदार हैं केदार ना तुंगनाथ, मद्यमहिश्वर, कलपेश्वर और रुद्रनाथ जिस नाबर से आप संपर करना चाहते हैं वहाँ अभी स्विच्ट ओफ है तो जी अपने एक्स्रेम मोटो एड्वेंचर डीजी भाई तो हो गया स्विच ओफ एक्चली उनके साथ मेरा प्लान था उत्राखंड में पिथोरागर वगेरा उसके आसपास जाने का एंड टाइम पर कुछ ऐसी प्रॉब्लम आ गई कि मेरा प्लान कैंसर हो गया बट अगले दिन यानि कि कल सुबह निकल रहा हूं एक ट्रिप पे जो कि बहुत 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 होने वाला है और क्या हुआ था कि जब मैं बदरीनाथ सबंसे के ना जा रहा था तो बीच में आ तूंगनाथ जी का मंदिर आया था चौप्टा कैन बास के बाद आपका मंदिर आ अजिक का कुप्टा गूमी में आपका यात्रां मंगल में हो तो तुंगनाथ जी का मंदिर आया थना मुझे ही नहीं पता था कि पंच केदार में से जैसे 5 पयदार है उत्रा गंड की अंदर केदारनाथ तो तुम्ःत था म सब्सक्राइश पंद्र यह नि पता था कि जिस-धियत मंदिर केरे ला जिस affiliation मैं नंज भी करें, मेरे मन में यह रही है कि यहार मैं भाँ से निकल के आगया और मैंने वहज़ी चिया तो मैं उसके लिए कल सुबह मेरे पढ़ोस में सही रहते हैं सकते हूं तो के प्रेपरेशन जो है मैं आपको दिखा दू किकि प्रेपरेशन मैं कर रहा हूं और क्या क्या मैं लेकर जा रहा हूं क्योंकि यूट्यूब के वीडियो वगरा बनाने हैं तो उसी हिसाब से अपने गैजेट्स वगरा लेकर जा रहा हूं तो मैं आपको एक बारी गैजेट्स वगरा दिखा जाता हूं कि किस किस तरह से समान क्या क्या है तो जो समान में ले जा रहा हूँ उसमें स्पीकर हो गया Bluetooth स्पीकर 360 कैमरा Power Bank एक Power Bank यह रहा एक Power Bank चार्ज हो रहा है GoPro की बैटरी एक चार्ज हो चुकी है और एक चार्ज हो रही है क्योंकि पिंक है ठीक है और बकी मैं ये पुरा सैटप ले लूँगा चार्जिंग के लिए काम आएगा मेरा हेलमेट और साथ में ये GoPro और 360 का सामान है यहाँ पर उसके बाद ये अपना ये ड्रोन हो गया ये ड्रोन में ले जा रहा हूँ मैविक मिनी जो की काफी हलका है और कोई प्रॉब्लम ने आएगी स्कूर आने में ये अपने GoPro से रिलेटेट सारे मांट वगएर है इसके अंदर ये पंचर किट हो गई राइडिंग पैंट जो की मैंने आज ही ली है और ये जो है ईपास जनरेट किया है भी उत्रगंड में एंट्री करने का देखो वैसे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है कोई रोक नहीं रहा बट फिर भी अपनी सेफटी के लिए इपास निकाल के चलें तो कोई दिक्कत नहीं है चार धाम यातरा वाला इपास है और कोई भी डेट डाल के आज निकाल लो प्रिपरेशन जो है वो आलमोस्ट डन हो चुकिया बस पैकिंग पैकिंग करना बाकी है टाइम हो गया पोने गया रहा अब इस वीडियो को मैं एडिट करके तुरंत डालने वाला हूँ कपड़ों में ऐसा है कि मैं ले जारा हूँ दो वूलन्स और पैंट में एक जिंस ले जारा हूँ क्योंकि मेरे पर राइडिंग पैंट है राइडिंग के टाइम पर मैं यही पहन लूगा और एक टैंक बैगता तो मुझे यह फिल हुआ कि मैं अकेला हूँ और इतने सारा मैं समान लगेज बगएरा लेके चल रहा हूँ क्यों लेके चल रहा हूँ तो मुझे ऐसा हुआ कि कपड़े रिपीट भी कर सकते हो आप जो अंडर्वेर वैस वगेरा होती है आप यह तो हैनी पिकनिक पर आ रहे हो ट्रिप पे एक आदमी का जो सबसे बड़ी टेंशन होती वो समान होता है जितना कम समान होगा उससे उस जो की आएगी कुछ एक हफते बाद जिसमें मैं आपको इस ट्रिप के बारे में भी बताऊंगा और इस ट्रिप को मैंने कैसे किया हो अब को दिखाऊंगा तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक लिए बाबाई टेक केर गोडबेस तो इंस्टाग्राम पे आप झाल